प्रगति और विकास का,
आस और विश्वास का,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण।
ये है Krishi Darshan,
ये है Krishi Darshan,
ये है Krishi Darshan.
किसान भाइयों राम राम। Krishi Darshan कार्यक्रम में मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। किसान साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, आजकल हमारे खेतों में खरीफ की फसलें खड़ी हुई हैं, लेकिन इसके साथ साथ इन फसलों में कीट एवं व्याधियां भी देखने को मिल रही हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि समय पर आप इनका प्रबंधन करें। इसके साथ ही जो किसान भाई पशुपालन करते हैं वो भी इस समय पशुओं के खान पान का विशेष ध्यान देवें ताकि उनका उत्पादन अधिक मिल सके और आपको अच्छा मुनाफा मिल सके। और आइए बात करते हैं आज आपके लिए क्या खास है। किसान साथियों, आज हम आपको समय पर पशु प्रजनन करवा के किसान भाई किस प्रकार से लाभ अर्जित कर सकता है इसके बारे में जानकारी देंगे। लेकिन इससे पहले आप देखते हैं खबरें खेती की।
किसान भाइयों नमस्कार, खबरें खेती की में आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। ड्रिप और स्प्रिंकलर सेट पर मिलेगा अनुदान, बीज खरीदने के लिए सरकार देगी किसानों को सहायता और गुणकारी है नीम से बना कीटनाशक। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत किसानों को ड्रिप सिस्टम और स्प्रिंकलर सेट पर अनुदान दिया जाएगा। इस योजना के तहत राज्य सरकारें किसानों को अपने स्तर पर तय करके अनुदान प्रदान करती है। किसानों के सिंचाई साधनों की जरूरत को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार की ओर से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना शुरू की हुई है। इसके तहत किसानों को सिंचाई यंत्र जैसे ड्रिप, मिनी माइक्रो स्प्रिंकलर और पोर्टेबल स्प्रिंकलर के लिए सब्सिडी दी जाती है। उद्यानिकी विभाग की ओर से सिंचाई यंत्रों पर किसानों को अनुदान उपलब्ध करवाने के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। स्प्रिंकलर सेट पर लघु और सीमांत के सभी वर्गों के किसानों को इकाई लागत का 50% से अधिक अनुदान दिया जाता है। अलग-अलग राज्य में अनुदान की दर अलग है। ड्रिप सिस्टम पर भी लघु और सीमांत के सभी वर्गों के किसानों को इकाई लागत का अनुदान दिया जाता है। किसान सिंचाई यंत्रों पर अनुदान पाने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
केंद्र सरकार किसानों को आने वाले रबी सीजन में बुवाई के बीजों पर सहायता उपलब्ध करवाएगी। किसानों को बीज आसान तरीके से सुलभ हो सके, इसके लिए बीजों पर अनुदान सहायता देने की योजना शुरू की गई है। किसान एक महीने के बाद अक्टूबर के प्रथम सप्ताह से रबी फसलों की बुआई शुरू कर देंगे। इसको देखते हुए किसानों के लिए जरूरी हो जाता है कि समय रहते हुए उन्नत किस्मों के रबी फसलों के बीज का इंतजाम कर लें, जिससे अच्छी पैदावार मिल सकेगी। किसानों को उनकी ज़रूरत के अनुसार बीज उपलब्ध करवाने के लिए अलग-अलग राज्यों में सरकार की ओर से बीज पर अनुदान देने की योजना शुरू की गई है। इसके तहत सरकार किसानों को प्रमाणित और संकर किस्म के बीज रबी फसलों के बीज बुआई से पहले उनके घरों पर उपलब्ध करवा देगी। किसानों को कम कीमत पर बीज दिए जाएंगे, जिससे किसान की फसल की लागत में कमी और पैदावार में बढ़ोतरी होगी। रबी फसल के बीज अनुदान पर प्राप्त करने के लिए किसान ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके तहत दलहन, तिलहन और अनाज के बीज दिए जाएंगे। किसान अब घर पर ही नीम से कीटनाशक तैयार कर सकते हैं। यह प्राकृतिक होने के साथ-साथ मिट्टी की गुणवत्ता को भी बढ़ाता है और इससे पैदावार भी अधिक होती है। नीम का बीज निम्बोली कीट नियंत्रण में प्रभावी माना जाता है। निम्बोली से जैविक कीटनाशक को बनाने के लिए 10 किलोग्राम निम्बोली, 40 लीटर गुनगुना पानी और आधा लीटर कपड़े धोने के साबुन की जरूरत होगी। किसान पहले निम्बोली को पीसकर पाउडर बना लें। इसके बाद बाल्टी में गुनगुने पानी में इसे मिला दें। अच्छे से पानी में मिलाकर रात भर इसे छोड़ दें। अगले दिन सुबह इसे सूती के कपड़े से छानकर कपड़े धोने का साबुन मिला दें। अब आपका प्राकृतिक कीटनाशक छिड़काव के लिए तैयार है। छिड़काव के लिए किसान इस कीटनाशक से अपनी ज़रूरत के हिसाब पानी मिला सकते हैं। कृषि विशेषज्ञों के मुताबिक कीटनाशक के इस घोल को धूप में नहीं रखें। प्राकृतिक होने के कारण इससे मिट्टी की गुणवत्ता भी बढ़ती है। किसान भाइयों, खबरें खेती की मैं आज इतना ही। आप देखते रहिए Krishi Darshan. नमस्कार।
कार्यक्रम में एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं। किसान साथियों, हम जानते हैं कि हमारा प्रदेश पशुपालन में अग्रणी राज्य है। हमारे यहाँ का हर एक किसान भाई कम या अधिक मात्रा में पशुपालन अवश्य करता है और इसका फ़ायदा ये है कि उनको साल भर आमदनी मिलती रहती है।
सही समय पर पशुओं का प्रजनन करा के किसान भाई किस प्रकार लाभ अर्जित कर सकते हैं, इसकी जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हैं एक पशु विशेषज्ञ डॉक्टर राकेश चौधरी। तो आइए मिलते हैं इनसे और लेते हैं ये जानकारी।
सभी पशुपालक भाइयों को राम राम। हम जब लोग फील्ड में जाते हैं आप लोगों के पास, किसान पशुपालक भाइयों से मिलते हैं तो हम पूछते हैं कि ये व्यवसाय कैसा है, तो सभी पशुपालक भाई हमें कहते हैं कि साहब बहुत ज़्यादा लाभ हमें नहीं हो रहा है। मैं आपको इसी विषय में बताना चाहूँगा कि पशुपालन एक एक व्यवसाय के रूप में लाभ का व्यवसाय कैसे हो और आप लोग उसको अच्छी से अपनी एक आमदनी कर सकें, अपने घर में अच्छी आमदनी हो, अपने बच्चों को पढ़ा सकें, लिखा सकें, अपना घर चला सकें। इसके लिए जैसा कि आप सबको विदित है कि मादा जो बच्चा है, मादा पशु है, दुधारू गाय या भैंस, वही एक मूल जो आमदनी का स्रोत है पशुपालन में, वही एक स्रोत है। तो हमें विशेष रूप से मादा पशु पर ध्यान देना होगा। इसके लिए हम प्रथम दिन जब एक पशु ब्याता है और उसके एक मादा बच्चा पैदा हुआ है, उसी दिन से हम उस पर क्या-क्या सावधानियां हम बरतें, कैसी उसकी खिलाई पिलाई हो जिससे वो समय पर गर्भ धारण कर सके। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज की डेट में जो मैं पशुपालन देख रहा हूँ, मैं भी एक पशुपालक के घर ही पैदा हुआ हूँ और उसके बाद मैं एक पशुपालन को मैंने एक डॉक्टरी के रूप में हमारे चिकित्सक बन गया हूँ मैं। अगर आप ऑन एवरेज लगाएं तो एक पशुपालक एक पशु से आठ से दस ब्यांत ही ले पा रहा है। आठ से दस ब्यांत अगर हम एवरेज लगाएं सभी पशुपालक भाइयों का, तो आठ का हम एवरेज मान सकते हैं। कुछ दस भी ले रहे हैं, कुछ ग्यारह भी ले रहे हैं, कुछ छः ब्यांत भी ले रहे हैं, कुछ सात ब्यांत भी ले रहे हैं। तो इसमें हम कैसे सुधार करें? हम इसको दस से बारह ब्यांत पर ले जा सकते हैं। अगर आज की डेट में एक औसत पशु आपको आठ ब्यांत ले पा रहे हैं आप उससे, तो आप उससे दस ब्यांत ले सकते हैं। कैसे? प्रथम दिवस जब एक पशु ब्याया और मादा बच्चा पैदा हुआ तो उसकी देखभाल से ही हमारा उसकी मादा पशु को तैयार करने का कार्यक्रम शुरू हो जाता है। जब वो बच्चा पैदा होता है और एक मादा बच्चा जो पाड़ी भी हो सकती है, बछड़ी भी हो सकती है, तो प्रथमतः उसको एक घंटे के अंदर, एक घंटे के अंदर उसके शरीर भार का, बच्चे के शरीर भार का दस परसेंट जो कीला बोलते हैं आप उसको, पहला जो दूध होता है, पहला दूध जो माँ से मिलता है वो उसके लिए अमृत होता है। एक घंटे के अंदर मैं आपको इस इसलिए बता रहा हूँ कि एक घंटे के अंदर मतलब अस्सी परसेंट जो भी आप पिलाओगे, अस्सी परसेंट उसका उसमें अवशोषण हो जाएगा उसके बच्चे के शरीर में। और ये जो मैटरनल इसमें एंटीबॉडी होती है, जो माँ के शरीर से जो रोग प्रतिरोधक अक्षमता होती है, क्योंकि बच्चे में रोग प्रतिरोधक अक्षमता का विकास नहीं होता है, उसमें के अंदर कोई तंत्र नहीं होता, तो करीब करीब छः महीने में उसके रोग प्रतिरोधक अक्षमता का विकास होता है उस बच्चे में। तो छः महीने तक ये जो एंटीबॉडी उसको मात्र से मिलती है, आपने आजकल कोरोना में सुना होगा इम्यूनिटी, तो वो इम्यूनिटी का काम वो जो उस पहला जो दूध जो कीला है, खीस है, वो पिलाया आपने, उसी से उसकी रोग की अक्षमता बढ़ती है और उसमें बीमारियां पैदा नहीं होती हैं।
ये शरीर बाहर का जैसे मैंने आपको 10 परसेंट बताया तो ये दो से ढाई लीटर या तीन लीटर तक हो सकता है, 25 से 30 किलो का बच्चा होता है। इसके पश्चात, इसको पिलाने के पश्चात आप लगातार दो तीन दिन तक उसको कीला अच्छी मात्रा में पिलाएं, भरपेट पिलाएं। फिर जब बच्चा 10 दिन का पैदा हो जाए, मादा बच्चा या कोई भी बच्चा हो, 10 दिन का हो गया, 15 दिन का हो गया, तो उसके अंदर आप उसको पेट के कीड़ों की दवाई, जिसको कृमिनाशक भी बोलते हैं, आप हमारे पशुपालन विभाग के किसी भी सेंटर पे जाएंगे, आपके आसपास जो हमारा पशु चिकित्सालय हो सकता है, उपकेंद्र हो सकता है, डिस्पेंसरी हो सकती है, वहाँ आप कहीं भी जाएंगे तो वहाँ आपको दो रुपये की पर्ची कटेगी और उस बच्चे के लिए, आपके पशुओं के लिए आपको पेट के कीड़ों की दवाई मिल जाएगी। उसको आप जैसे भी मिले आपको, लिक्विड मिले आपको या टैबलेट मिले आपको, रोटी में या गुड़ में मिलाकर आपको प्रातःकाल उसको देना है ये काम। इसके पश्चात आपको पेट के कीड़ों की दवाई देने के पश्चात आपको करीब 20 दिन का जब बच्चा हो जाए तो 20 दिन में आपको स्टार्टर राशन बनाना है। स्टार्टर राशन का मेरा मतलब है कि उसमें उसकी उम्र के हिसाब से, 20 दिन के हिसाब से, जैसे आप शुरुआत 250 ग्राम से कर सकते हैं तो 250 ग्राम के आप तीन हिस्से कर सकते हैं। उसमें 80 ग्राम खली हो सकती है, 80 ग्राम चुर्री हो सकती है और चने की चुर्री वगैरह या दालों की चुर्री जो होती है, और 80 ग्राम ही उसमें चापड़ हो सकता है या दलिया हो सकता है इसमें। और उसमें दो चम्मच कम से कम मिनरल मिक्सचर, लवण मिश्रण के नाम से हमारे अस्पतालों पे भी मिलता है, लवण मिश्रण के नाम से, और बाज़ार से भी आपको मिल सकता है। ये आप स्टार्टर राशन उसको शुरू कर सकते हैं। और फिर उम्र बढ़ने के साथ साथ इसको आप जैसे तीस दिन का हो जाए तो आप उसको आधा किलो पे ले जा सकते हैं, फिर वो पैंतालीस दिन का हो जाए तो सौ दो सौ ग्राम, और ऐसे उम्र के हिसाब से आप एक किलो और छः महीने तक जाके आप उसको एक किलो पर डे, फिर उसके बाद आप डेढ़ किलो दो किलो राशन उसको पर दिन दें उसको। तो इससे आपको दो फायदे होंगे, एक तो उस पशु को जो मादा बच्चा है उसको पूर्ण पूर्ण पोषण मिलेगा, उसके शरीर का अच्छा विकास होगा, और दूसरे आपके जब उसको आप राशन अलग से देंगे तो उधर वो दूध कम पिएगा, दूध कम पीने से आपकी दूध की मात्रा आपको जो सेल करने के लिए, डेयरी पे भेजने के लिए या अपना काम चलाने के लिए ज़्यादा उपलब्ध होगी। इस तरह से अब इसके पश्चात मैंने आपको पहला बताया था कि 10 से 15 दिवस की उम्र में आप उसको पेट के कीड़ों की दवाई दें। इसके बाद छः महीने तक हर महीने दें, एक महीने बाद दें, पंद्रह दिन के बाद एक महीने बाद दें, फिर एक महीने बाद दें, फिर एक महीने बाद दें। छः महीने की उम्र के पश्चात कुछ प्रोबायोटिक के नाम से आती है, जो शरीर में खाया पिया है उसको शरीर में लगाने के लिए ग्रोथ, कुछ ग्रोथ प्रमोटर आते हैं, शरीर की वृद्धि और विकास के लिए कुछ पाउडर बाजार में मिलते हैं। आप किसी हमारे चिकित्सक से मिलोगे तो वो उसको बड़ा आराम से, वो भी उसके फीड में ऐड करें आप, उससे क्या उसके शरीर का विकास जल्दी होगा।
अब इस प्रकार से जो आप जैसे जानते हैं, आप सभी पशुपालक भाई जानते हैं कि एक बछड़ी होती है जो देशी नस्ल की बछड़ी है और भैंस है। भैंस वंश की जो मादा मादाएँ हैं ये तीन से साढ़े तीन साल की उम्र में तैयार हो पाती है। और जो जर्सी नस्ल या जो विदेशी ब्रीड के जो संकर नस्ल की मादाएँ हैं वो करीब डेढ़ से दो साल में गर्भाधान के लिए तैयार होती हैं। लेकिन जो विधि मैं आपको बता रहा हूँ, असल में पशुओं में आदमियों की तरह से एक उम्र नहीं होती है कि भाई 18 साल की उम्र पे शादी होगी या इक्कीस साल की उम्र पे शादी होगी। मादा पशु जब भी गाय वंश में, गौवंश में 200 से 250 किलो और भैंस वंश में 250-300 किलो वजन जब भी उसका हो जाएगा तो वो तब ब्रीडेबल हो जाती है, मतलब गर्भ धारण करने के लायक उसके अंगों का विकास हो जाता है। तो पशुपालक भाइयों, आप ये लगाओ कि कहाँ साढ़े तीन साल में एक मादा पशु तैयार होती और कहाँ दो से ढाई साल में तैयार कर रहे हो आप, तो एक ब्यांत आपको यहाँ फालतू मिल जाएगा यहाँ पे। फिर दूसरा, एक तो एक तो लैक्टेशन हमने यहाँ बचा लिया, लैक्टेशन मतलब एक ब्यांत तो हमने यहाँ एक्स्ट्रा ले लिया। उसके बाद हम जाएंगे, वो मादा आपने उसकी गर्भाधान करा दिया, उसको सीमन लगवा दी। उसके बाद हम सोचते रहते हैं कि कई बार हमारी जो पारंपरिक रूप से हमारी कुछ पहचान है कि उसके बोबे बड़े हो रहे हैं, उसकी टूंडी फूल रही है, उसकी माथे के बाल झड़ रहे हैं, तो इस तरह से हम कई पहचान करते हैं कि गर्भ धारण कर गई है। लेकिन कई बार क्या होता है, छः छः सात सात महीने का पशु अचानक या तो रवा में आ जाता है और फिर आप उसको गर्भ जांच करवाते हो तो वो खाली निकलता है। मेरा ये कहना है कि आप आवश्यक रूप से सीमन लगवाया है जिस दिन, गर्भ जांच ढाई से तीन महीने के पश्चात अपने निकटतम पशु चिकित्सालय या विशेषज्ञ पशु चिकित्सक से उसकी गर्भ जांच कराएं, तो इससे आपके काफ़ी समय की बचत होगी। इसके पश्चात हम ये देखते हैं कि चलो पशु गर्भ धारण कर गया, उसके बाद वो ब्याह गया, ब्याह गया, अब उसके बाद उसने दूध देना शुरू कर दिया। तो हमारी ये सोच है कि जब ये गर्भ धारण कर लेगी तो दूध देना कम होगी। लेकिन पशुपालक भाइयों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ब्याने के दो से तीन महीने के अंदर, यानी कि साठ से नब्बे दिवस के अंदर उसको दोबारा गर्भ धारण कर लेना चाहिए। क्योंकि हम जो नस्लें लाए हैं, ये हम अगर मुर्रा लगाओ भैंस, तो हम ये नस्ल इसलिए लाए हैं, दो कारण है इसके, एक तो दूध ज़्यादा दे, दूसरे ये बरस ब्यावड़ हो। बरस ब्यावड़ का मतलब एक बरस में एक ब्या एक ब्यांत लेना है, तो ये असल में बारह महीने नहीं है, बारह से पंद्रह महीने के अंदर पशु दोबारा ब्याह जाना चाहिए। अगर आप इस चीज़ को मैनेज कर लेंगे, इस चीज़ को मैनेज कर लेंगे तो आप देखेंगे कि उस पशु के आप दो से तीन ब्यांत एक्स्ट्रा ले पाएंगे उसके जीवन काल में। अगर आप लगाओ एक ब्यांत में, एक ब्यांत में अगर दस लीटर दूध वाली भैंस या गाय आपके पास है तो दो सौ दिन के हिसाब से हम पीक यील्ड मानते हैं, तो उस हिसाब से दो हज़ार लीटर दूध होगा।
हमारा जो दूध को कैलकुलेट करने का किसी भी पशु की कितनी मिल्क यील्ड है, यानी कि कितना दूध वो देती है, इसका जो हमारा निर्णय होता है वो ऐसे करते हैं कि उसने पूरे जीवन काल में 300 दिन में, उसने 300 दिन में कितना दूध दिया, तो उसको हम रोज़ के मिल्क से कैलकुलेट करते हैं जो रोज़मर्रा में दूध दिया है। लेकिन 200 दिवस में हम प्रतिदिन 10 उसका पीक यील्ड लगाते हैं। अगर उसने सबसे ज़्यादा दूध 10 लीटर दिया है, हम 200 दिवस में उसको 10 से गुणा कर देंगे, तो इस तरह से एक ब्यांत में जो दूध मिलता है वो 2000 लीटर दूध मिलता है हमें। अब आप एक, ये तो मैं मिनिमम बता रहा हूँ, गायों में दूध की मात्रा ज़्यादा हो सकती है, लेकिन हम तो एक आपको मैं उदाहरण दे रहा हूँ। अब इसमें 2000 लीटर दूध की आप मार्केट की कॉस्ट अगर आप लगाएं तो आप आज की डेट में वैसे शहरों में, जयपुर जैसे शहर में तो 70 रुपये लीटर है, लेकिन अब ऑन एवरेज डेयरी वगैरह पे लगाएं तो 50 रुपये लीटर का हम मान सकते हैं। अब 2000 लीटर को अगर आप 50 से गुणा करेंगे तो 1 लाख रुपये एक ब्यांत में हमें दूध का दाम मिलता है। अब इसमें आप पचास हज़ार का खर्चा मान लो, तो ये हमारी पचास हज़ार रुपये की बचत हुई। और अगर हमने ये जो मैंने आपको तरीका बताया है, इस तरह इस तरीके से अगर आपने सब प्रबंधन, पशु के प्रजनन का प्रबंधन किया कि वो समय पे गर्भाधान हो, समय पे गर्भ जांच हो, और गर्भ जांच के बाद उसकी अच्छी गोर हो, और अगर वो गर्भ धारण नहीं किया है तो हम दवाई ला के दोबारा से उसका इलाज करवा के दोबारा से वो हीट में आए और वो गर्भ धारण करे, ये हम अगर प्रबंधन कर पाए तो आप 2 से 3 ब्यांत उसके जीवन में, जीवन काल में ज़्यादा ले सकते हो। तो इस तरह से अगर आपने 2 ब्यांत भी लिए हैं, 2 ब्यांत भी लिए हैं तो पचास पचास हज़ार के 1 लाख रुपए ये राशि हो जाती है। और 2 ब्यांत में अगर एक में पाड़ा पैदा हुआ है, यानी कि मादा बच्चा, नर बच्चा पैदा हुआ है, और एक में मादा बच्चा पैदा हुआ है, तो मादा बच्चों का जब आप पशुपालन करेंगे तो वो 2.5-3 साल बाद दोबारा, दोबारा से गर्भ धारण करके आपके बियाणे के पश्चात घर में दूध देगी। इसका मतलब आपको बाजार में नहीं जाना पड़ेगा उसको खरीदने के लिए। तो ये एक एक गाय भैंस की कीमत आप मेरे ख्याल से आज की डेट में अगर एक गाय की 15 लीटर वाली गाय है तो वो भी पचास हज़ार से कम नहीं होती है। और अगर भैंस के हम दाम लगाए तो अच्छी दुधारू भैंस 1 लाख रुपए से कम नहीं मिलाएगी। तो मेरे पशुपालक भाइयों, अब आप लगाओ 1 लाख रुपए आपने अच्छा पशु प्रबंधन, प्रजनन का प्रबंधन, समय पे गर्भधारण करे और समय पे उसकी गर्भ जांच हो, उसकी देखभाल हो अच्छे से, उसके पूरे जीवन काल में आपने अगर 2 ब्यांत भी एक्स्ट्रा ले लिए इस प्रबंधन को करके तो आपको 2 लाख रुपए का एक्स्ट्रा फायदा होगा। अब आप ये लगाइए, अगर आपके घर में 5 पशु हैं, अगर आपके घर में 5 पशु हैं तो ये फ़ायदा जो है ये 10 लाख में पहुंच जाता है, ये नुकसान। अब अगर किसी पशु का आप जीवन काल 15 साल का मानते हो, 15 साल का मानते हो, तो हर साल आपको जो है 70-80 हज़ार रुपये का नुकसान हो रहा है। तो आप 70-80 हज़ार रुपये का, यानी आप जो है आठ दस हज़ार रुपये महीना उसमें लॉस कर रहे हैं। अब एक बहुत भारी समस्या आप कहते हैं, लोगों से आपसे बातें होती है कि साहब कुछ पशु जो हैं विशेष रूप से भैंस वंश में और हमारी जो देशी नस्ल की गाय हैं उनमें आजकल भारत में एक नया नया ये विदेशी संकर नस्ल आई थी, उसका क्रेज ज़्यादा था। संकर नस्ल की गायें अच्छे से बोल के हीट में आती है, खूब बहुत ज़ोर से रड़कती हैं, अच्छी तरह जेरी देती हैं, उनकी हमें पहचान आसान है। लेकिन जो देसी नस्ल की गायें जिनका आजकल जैसे गिर है, साहिवाल है और राठी नस्ल की गायें हैं, इस इन गायों में आप देख रहे होंगे कि ये बोलती नहीं है, लेकिन देसी नस्ल की गायों में जेरी अच्छी मात्रा में देती है तो उनमें पहचान होती है। लेकिन भैंस नस्ल, भैंस जो नस्ल है, भैंस वंश की जो नस्ल है, इसमें कई पशु आप कहते हैं कि रवा का पता ही नहीं लगता, तो आप टाइम पे उसका गर्भाधान करा नहीं पाते हैं। मैं आपसे एक बात कहता हूँ, आपको सिर्फ एक काम करना है, आपके पशु हैं, आप सुबह शाम अपने बाड़े में जाइए प्रातःकाल उठते ही और एक बार साय समय, और अब जो आपके मान लो आपके घर में दस पशु हैं, उनमें बछड़ी है, कोई भैंस है, कोई भैंस दो तीन महीने की ब्याई हो गई है, अगर वो हीट में नहीं आ रही है तो हमारे डॉक्टर से आप निकटस्थ पशु चिकित्सालय से आप दवाई लें, वहाँ औषधि फ्री में मिलेंगी आपको, को रवा में आने की या हीट में आने की या ताव में आने की। फिर जो पशु आपको ये लग रहा है कि ये ताव में तो आता है पर ये अंधे ताव में आता है, यानी कि लक्षण शो नहीं करता है, ये रड़कता नहीं है, ये आवाज़ नहीं करता है, या इसमें जेरी भी नहीं, तो आप ऐसे पशु को जाओ, आराम से प्यार से उसके कमर पे हाथ फेरो आप और उसकी पूंछ तक हाथ ले जाओ, तो जो पशु हीट में होगा यानी कि ताव में होगा, आप देखेंगे कि वो पूंछ खड़ी बड़े आराम से वो डट के खड़ा हो जाएगा, एक जगह स्थिर हो जाएगा, अपनी कमर को मोड़ लेगा और पूंछ उठा लेगा। और फिर भी आप अगर नहीं पहचान पा रहे हैं तो पीछे जो वल्वर लिप्स हैं पर आप अगर हाथ लगाएंगे, उंगली लगाएंगे तो वहाँ चिपचिपा पदार्थ मिलेगा। इसका मतलब वो पशु रवा में है। पशु को रवा में आने के, रवा में आने के जब आपने पहचाना 12 से 18 घंटे के अंदर सीमन लगवा देना चाहिए, या जो आप नेचुरल ब्रीडिंग कराते हैं, हमारे आजकल गांव-गांव में हर जगह आ, सीमन लगाने के जो कृत्रिम गर्भाधान केंद्र खुल के अच्छी नस्ल का सीमन वहाँ पे आता है। अब इसमें आप मेरे से एक बात और कर सकते हो, मैं एक्चुअली ये गर्भाधान का जो विषय है या सीमन जो आ रहा है, इसका विषय आजकल सिर्फ यही नहीं रहा है कि पशु गर्भ धारण करे। आजकल सरकारों का ये जोर है, आपका भी ये जोर है कि हमारे आगे जो मादाएं पैदा हों, मादा बच्चे पैदा हों, वो दुधारू नस्ल के पैदा हों, अच्छे दूध वाले पैदा हों। बाजार में आप जाएंगे, आप किसी को भी फ़ोन कर देते हैं, वो आके सीमन लगा जाता। आप ऐसा ना करें। आज आपको जो है, जब कोई सीमन लगाने वाला आपके यहाँ आता है तो आपको उससे ये पूछना चाहिए कि भाई ये कौन से सीमन बैंक का सीमन है।
और ये इसकी माँ का दूध कितना था, ये जो आप सीमन लाए हो जिस सांड का, इसकी माँ का दूध कितना था, ये सारी जानकारी आपको लेनी नहीं चाहिए, ले लेनी चाहिए उससे। क्योंकि अगर आप एक आपके पास 25 किलो वाली गाय है, 25 लीटर दूध दे रही है और उसके कोई आया और सीमन लगा गया 15 लीटर वाली गाय के बच्चे का, तो फिर आगे जो बछड़ी पैदा होगी उसका दूध कम हो जाएगा। तो कम से कम आप जब 2500 लीटर दूध दे रही है वो 200 दिन में, तो ऐसी गाय को पूरे ब्यांत में ऐसी गाय को कम से कम ऐसे सांड का सीमन लगना चाहिए जिसका दूध जो है उसकी माँ का दूध 4000 लीटर हो, 5000 लीटर हो, 6000 लीटर हो, जिससे आगे जब मादा पैदा हो वो मादाएं आपको जो है अच्छा दूध आपके घर में दे सकें और आपको आर्थिक लाभ कमा सकें आप उससे।
किसान साथियों, आज का कार्यक्रम आपको बेहद पसंद आया होगा। इस कार्यक्रम को और अधिक रोचक बनाने के लिए आप हमें इस पते पर लिखकर भेज सकते हैं। इसके लिए हमारा पता है Krishi Darshan, DD RAJASTHAN, दूरदर्शन केंद्र, झालाना डूंगरी, जयपुर, राजस्थान। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। इसके लिए हमारा ईमेल आईडी है Krishi Darshan Jaipur at the rate Gmail dot com. तो किसान साथियों, आज के लिए बस इतना ही। फिर आपसे मुलाकात होगी एक नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। जय किसान, जय राजस्थान, जय भारत।